Hello everyone, this video is for CA inter students जो लोग अभी अपना एग्जाम देने वाले हैं। इस वीडियो में अपने बात करने वाले हैं कि आप किस तरह से अपना एडवांस्ड अकाउंटिंग का पेपर अटेम्प्ट कर सकते हो सो that आप मैक्सिमम मार्क्स स्कोर कर सको। बहुत ही छोटा सा वीडियो रहेगा पर आपके लिए बहुत ही इफेक्टिव हो सकता है, इसलिए एंड तक जरूर देखना। तो सबसे पहले तो गाइज एडवांस अकाउंटिंग का पेपर आपका सबसे पहला एग्जाम होता है, तो एग्जाम हॉल में टाइम से काफी पहले at least thirty minutes before the schedule time पहुंच जाना और एकदम काम रिलैक्स होकर के बैठना और खाली ये सोचना कि अब आपको जब क्वेश्चन पेपर मिलेगा तो आपको किस तरह से उसको अटेम्प्ट करना है। खाली ये स्ट्रैटेजी बनाना, अगल बगल में लोगों से बात भी मत करना। तो जैसे ही आपका रीडिंग टाइम शुरू होता है, रीडिंग टाइम को इस चीज के लिए यूज करना कि अदर देन एमसीक्यूज जो बचा हुआ 70 मार्क्स है उसमें से कौन सा ऐसा दो क्वेश्चन है 14 14 मार्क्स का जो आपको सबसे अच्छे से आता है, राइट। ये सिलेक्शन सबसे पहले ट्राई करना करने का कि वो दो क्वेश्चन 14 मार्क्स का 14 मार्क्स का वो दो क्वेश्चन जो आपको सबसे अच्छे से आता है। जैसे ही लिखने का टाइम शुरू हो आप वही वाला सबसे पहले क्वेश्चन अटेम्प्ट करना जो आपको सबसे अच्छे से आता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि जैसे ही आप एक 14 मार्क्स का क्वेश्चन अटेम्प्ट कर देते हो जो आपको बहुत अच्छे से आता है, आपका कॉन्फिडेंस हाई हो जाता है और आप एग्जाम हॉल में काम डाउन हो जाते हो। अब आप उसके बाद जो भी क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हो उस समय आपका मेंटल स्टेट मच बेटर रहता है, right. And when I say 14 marks का क्वेश्चन, it doesn't mean कि एक सिंगल क्वेश्चन जो 14 मार्क्स का वही वाला पिक करो, बल्कि वो ट्राई करना कि एक सिंगल क्वेश्चन 14 मार्क्स का या 10 मार्क्स का है वो वाला नहीं पिक करें, 5 5 4 8 6 7 7 इस तरह का कॉम्बिनेशन वाला जो 14 मार्क्स है वो पिक करने का ट्राई करना, राइट। वो जैसी आप अटेम्प्ट कर देते हो आपका कॉन्फिडेंस थोड़ा बेटर हो जाएगा। उसके बाद जो आप नेक्स्ट क्वेश्चन अटेम्प्ट करोगे वो हो सकता है कि एक और 14 मार्क्स का क्वेश्चन है जो आपको बहुत अच्छे से आता है वो आप अटेम्प्ट करो, या फिर आप चाहो तो एमसीक्यूज भी अब कर सकते हो। एकदम स्टार्टिंग में फर्स्ट क्वेश्चन एमसीक्यू अटेम्प्ट करना लॉजिकल नहीं है क्योंकि आपको रीडिंग टाइम में देखो एक तो आपको ओएमआर शीट मिलता नहीं है, आप अटेम्प्ट तो कर नहीं सकोगे। दूसरा बात, आपको एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना ही करना है, उसमें आपको कोई सिलेक्शन करने का जरूरत ही नहीं है, you don't have an option. MCQs तो मैंडेटरी है 30 मार्क्स, वो आपको अटेम्प्ट करना ही करना है। एमसीक्यूज में मिस्टेक होने का चांसेस भी हाई होता है, तो ये बेटर है कि आप पहले थोड़ा काम डाउन हो जाओ, थोड़ा सा रिलैक्स हो जाओ, वो क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लो जो आपको बहुत अच्छे से आता है, उसके बाद आप एमसीक्यूज में माथा लगाओ। तो से फॉर एग्जांपल आप एक क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हैं 14 मार्क्स का और उसके बाद आप एमसीक्यूज पिक करते हैं जिसको आप बैक टू बैक 30 मार्क्स पूरा अटेम्प्ट करते हो। तो अगर आप ऐसा करते हो तो आप देखोगे बाई 1 our 1 hour 10 20 minutes, मतलब मैक्सिमम 80 मिनट्स के अंदर अंदर आप एक तो वो 14 मार्क्स का क्वेश्चन कर चुके हो जो अच्छे से आता है और दूसरा 30 मार्क्स का एमसीक्यूज भी अटेम्प्ट कर चुके हो, तो करीब करीब 40, 44 मार्क्स का पेपर आपका अटेम्प्ट हो जाएगा जो आपको प्रोबेबली अच्छे से आता होगा। एमसीक्यूज में ऑब्वियसली ऐसा हो सकता है कि एक थोड़ा टफ क्वेश्चन आ जाए तो भी do not worry, आप उस क्वेश्चन को एक बार के लिए छोड़ के उस मतलब ओएमआर शीट में आपको मार्किंग करना रहेगा। एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन मान लो टफ आया जो आप अभी अच्छे से अटेम्प्ट नहीं कर पा रहे हो, तो भी कोई बात नहीं, उसको एक बार छोड़ो। फिर आप इस स्ट्रेटेजी के साथ आगे बढ़ो कि आपको नेक्स्ट ऐसा कौन सा क्वेश्चन है जो आपको अच्छे से आता है। तो जो क्वेश्चन आपको जितने अच्छे से आता है उस सीक्वेंस में अटेम्प्ट करना। बस एक बात यह ध्यान रखना कि एमसीक्यू सबसे पहले अटेम्प्ट नहीं करना है और सबसे लास्ट में भी अटेम्प्ट नहीं करना है, राइट, क्योंकि एमसीक्यूज मैंडेटरी है। करेक्ट अच्छा मार्किंग अगर आप दिमाग लगा करके, करके करो तो एमसीक्यूज आपको बहुत अच्छा स्कोर दे सकता है। तो उसको लास्ट के लिए मत छोड़ना कि जैसे तैसे अटेम्प्ट करना पड़ जाए, राइट। तो से फॉर एग्जांपल आप first one, one and half hours के अंदर अंदर करीब करीब 50 मार्क्स का वो वाला पेपर अटेम्प्ट कर चुके हो जो आपको डिसेंटली आता है या फिर अच्छे से आता है, तो आपका कॉन्फिडेंस थोड़ा सा हाई रहेगा। अब आप एक ऐसा क्वेश्चन पिक करो जो प्रोबेबली थोड़ा बड़ा क्वेश्चन है, 10 मार्क्स से ज्यादा का क्वेश्चन है, प्रोबेबली एक सिंगल क्वेश्चन है जो पूरा फुल फ्लेजेड 14 मार्क्स का है। तो अब आप उस क्वेश्चन को एकदम अच्छे से आराम से अटेम्प्ट करो, ट्राई करो कि थोड़ा सा शांति से करें, क्योंकि उस क्वेश्चन में थोड़ा टाइम ज्यादा लग सकता है, जो आप एस्टिमेट कर रहे हो उससे थोड़ा ज्यादा टाइम लग सकता है। तो कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि आपने ऑलरेडी पहले कवर अप कर चुका है, थोड़ा बहुत, अ, वैसा क्वेश्चन अटेम्प्ट कर चुका है जो आपको अच्छे से आता था। तो और उसमें ऐसा भी है कि अब मान लो लास्ट में आपका आंसर मैच नहीं हो रहा है या फिर बैलेंस शीट बनाना है, बैलेंस शीट मैच नहीं हो रहा है, तो भी एकदम पैनिक नहीं होना है। आप मोटा मोटी अगर प्रॉपर अच्छा अटेम्प्ट किए हो तो आपको अच्छा खासा स्टेप मार्किंग भी मिलना चाहिए, राइट। लास्ट में आप वही क्वेश्चन अटेम्प्ट करना जो थोड़ा सा टफ है या थोड़ा कॉम्प्लेक्स है और जिसमें आपको कॉन्फिडेंस नहीं है और आप मैक्सिमम स्टेप मार्क्स निकालना चाहते हो ऐसे क्वेश्चन से, वो क्वेश्चन आप एकदम लास्ट में अटेम्प्ट करना। तो की पॉइंटर्स है कि आपको पहला क्वेश्चन कौन सा अटेम्प्ट करना है सर, जो आपको सबसे बढ़िया से आता है। एमसीक्यू से हम लोग स्टार्ट नहीं करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन एमसीक्यू हो सकता है या MCQ can be the third question also. जैसे 14 14 मार्क्स का अगर दो क्वेश्चन है जो बैक टू बैक बहुत अच्छे से आता है तो पहले वो दोनों कर लो और उसके बाद एमसीक्यूज कर लो, वो भी आप कर सकते हो। In first hour try to attempt around 40 marks which you know best. अब ये फर्स्ट आवर का मतलब 1 आवर 20 मिनट्स तक मान लो, 80 मिनट्स में, पहला 80 मिनट्स में कम से कम 40 मार्क्स बहुत अच्छे से अटेम्प्ट हो, ये ट्राई अगर आप करोगे तो आपको कॉन्फिडेंस मिलेगा। Attempt long question, that is 10 marks से ज्यादा वाला क्वेश्चन, 10 टू 14 मार्क्स वाला क्वेश्चन आफ्टर फर्स्ट आवर। क्योंकि क्या होता है कि जब आप एमसीक्यू अटेम्प्ट कर चुके होते हो तो एमसीक्यू में आपको कुछ क्वेश्चन पेपर ही हेल्प कर देता है, कुछ कीवर्ड्स, कुछ की इंपॉर्टेंट बात बता देगा जो प्रोबेबली यूजफुल रहेगा एक बड़े क्वेश्चन में। और जब आप इतना सारा छोटा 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 क्वेश्चन अटेम्प्ट कर चुके होते हो ना, तो बड़े वाले क्वेश्चन में हेल्प होता है। बड़े वाले क्वेश्चन में हो सकता है कोई सिमिलर कॉन्सेप्ट वापस से जरूरत पड़ रहा है तो वो आपने अभी अभी क्वेश्चन अटेम्प्ट करते करते ही वो रिवाइज कर लिया, तो आपके लिए वो लॉन्ग क्वेश्चन में हेल्पफुल हो सकता है। और लास्ट में अगर कोई कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन है जिसमें आपको बहुत कॉन्फिडेंस नहीं है, वो एकदम लास्ट में अटेम्प्ट करना, सो that आप मैक्सिमम स्टेप मार्क्स ऑब्टेन कर सको। गाइज ये फर्स्ट पेपर है आप लोग का, तो थोड़ा सा काम रह करके देना। इंस्टीट्यूट ऐसा करता है कि कोई एक क्वेश्चन पेपर कम से कम टफ देगा। Do not worry, do not panic, because उस समय जो काम रहेगा वो अगर शांति से अगर कोई पेपर अटेम्प्ट कर देगा तो वो भी एक डिसेंट मार्क्स लेकर के पक्का निकलेगा। Uh, बहुत बार इंस्टीट्यूट का ये कोशिश रहता है कि थोड़ा सा एक पेपर, कोई भी out of all the six question papers, कोई एक क्वेश्चन पेपर ऐसा रहेगा जो थोड़ा सा टफ रहेगा, जिसमें आपको पैनिक कर दिया जाए, जिसके वजह से आप एलिमिनेट हो जाओ। तो बस वहां पर आपको यह सोचना है, वहां पे आपको यह समझना है कि उसी समय थोड़ा सा शांति रखो दिमाग में, थोड़ा सा अपने आप को काम रखो और ऐसे सोचो कि ये सबके लिए बहुत टफ है। अगर आप कामली पेपर अटेम्प्ट कर दिए, अगर आप एकदम प्रॉपर तरीके से 75-80 मार्क्स का भी, ऐसा भी जरूरी नहीं कि आपको हर एक क्वेश्चन एकदम अच्छे से आता हो, जितना आता है उतना अच्छे से, और बाकी 20-30 मार्क्स का ऐसा जो शायद इतने अच्छे से नहीं भी आता है उसको भी अगर आप अच्छे से अटेम्प्ट कर दिए तो भी आप एक डिसेंट मार्क्स लेकर के पक्का निकलोगे। जस्ट बिकॉज आपका पूरे क्वेश्चन पेपर में मान लो 5 मार्क्स या 10 मार्क्स का छूट जा रहा है because of the shortage of time, तो भी आपको डरना नहीं है। लोग 80 मार्क्स का अच्छे से अटेम्प्ट करके भी 70 स्कोर कर देते हैं, राइट। हाँ, बट ऑब्वियसली आपका पहला ट्राई ये रहना चाहिए कि पूरा अटेम्प्ट हो पाए, कुछ भी छूटे नहीं, और स्टार्टिंग से ही थोड़ा सा स्पीड मेंटेन करना है, राइट। तो जब आप इनिशियली ऐसा क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हो जो आपको बहुत अच्छे से आता है, तो वो अपने आप को आपको एक स्पीड अप भी दे देता है, राइट। ऑल द बेस्ट। आप बस शांति दिमाग से अपना नर्व्स को मेंटेन करते हुए एक अच्छा एग्जाम दोगे तो you will definitely come out with flying colours. All the best, thank you so much, bye.